हम अपनी पहचान संसार में कैसे बनाएं आदते हर मनुष्य के जीवन एक अभिन हिस्सा है आदते हम सभी के जीवन में ऐसी अनेक आदते शामिल है जिन से हमारा वेकित्तु जलता है इन आदतों के द्वारा हम बहुत सारी क्रियाओं को करते हैं और जाने अंजाने इन्हें दोहराते भी हैं जब भी हम किसी कारियों को पहली बार करते हैं तो बहुत संभल कर सजग होकर करते हैं लेकिन कई बार वो ही कारिय करने के बाद हम उसे अचितन रूफ से अपने आप करने लगते हैं और वो आदते हम में शामिल होने के कारण वो कारिय सोतों ही होने लगता उधारन के लिए जिस फ्रकार हमने जब लिखना सिखा तो एक-एक अक्षर को बनाने में बहुत महनत लगती थी बहुत देरे-देरे लिखा जाता था लेकिन अक्षरों को लिखने का अव्यास हो जाने पर हम किसी बात को केवल सुन कर लिख सकते हैं अब उसे लिखने में कोई परिशानी नहीं होती हमारे द्वारे लिखे गया अक्षर भी विशश आकार के होते हैं जिन से हमारी लिखावट पहचानी जाती है इसी तरह हमारे वेक्तितों में कई तरह की आदते शामिल है जैसे लिखने, बोलने, चलने, खाने, पीने वा दिन चरह से जुड़ी अनिक आदते हैं ये वे आदते हैं जिन से हमारी पहचान बनती है इसलिए शुब लिखे, शुब बोले, शुब चले तभी हमारी आदते शुब होगी और जब आदत शुब होगी तो हमारा करम भी स्रेश्ट होंगे यही हमारी पहचान बनेगी जो संसार में हम पहचाने जाएंगे तो अपनी आदत को बदले अपनी आप को पहचाने और पहचान बनाएं ओम शान्दी